बीते कुछ सालों में साउथ इंडियन मूवीज़ को हिंदी में रिलीज़ करने का ट्रेंड बढ़ा है, तो वहीं हिंदी बेल्ट के दर्शक भी इन मूवीज़ को बहुत ज़्यादा पसंद कर रहे हैं। अभी हाल ही में ट्रिपल आर, के जी एफ टू और पुष्पा जैसी मूवीज़ ने बॉक्स ऑफिस पर धमाल मचाया था। अगर मूवी का कंटेंट अच्छा है तो दर्शकों को इस बात से फ़र्क नहीं पड़ता कि वो किस इंडस्ट्री की मूवी है। जब तक ये फिल्में दर्शकों का मनोरंजन कर रही हैं, उनको इनकी मूल भाषा से कुछ लेना देना नहीं, और वो इन फिल्मों को अपना प्यार देते हैं और ये फिल्में बॉक्स ऑफिस पर धमाल करती हैं। फिल्मों की इस कड़ी में एक और फिल्म इंडस्ट्री का नाम शामिल होने वाला है। नेपाली फिल्म इंडस्ट्री जल्दी भारतीय दर्शकों के बीच में दस्तक देने वाली है। पहली इंडो नेपाली मूवी Prem Geet 3 जल्द ही भारतीय दर्शकों को एंटरटेन करने आ रही है, जिसमें मुख्य भूमिका में आपको Pradeep khadka और kristina Gurung दिखाई देंगे। ये मूवी 23 सितंबर 2022 को जल्दी सिनेमाघरों में रिलीज होगी। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है प्रीति और filmyfiles में आपका स्वागत है। Prem Geet 3 की रिलीज डेट जितनी ज़्यादा पास आ रही है, इसके मेकर्स और इसकी स्टार कास्ट इसके प्रमोशन में जी जान से लगे हैं और इसे प्रमोट करने के लिए कोई कसर नहीं छोड़ रहे हैं। नेपाल ही नहीं बल्कि इंडिया में भी इस मूवी का प्रमोशन बड़े जोर शोर से हो रहा है। इसके मेकर्स और इसकी स्टार कास्ट बड़े-बड़े मीडिया हाउस और फेमस यूट्यूबर्स को इंटरव्यू देते नजर आ रहे हैं और अपनी मूवी को प्रमोट कर रहे हैं। एक्टर Pradeep khadka फिल्म के भारतीय सिनेमा घरों में उतरने से काफ़ी उत्साहित हैं। एक मीडिया हाउस को इंटरव्यू देते हुए Pradeep khadka ने कहा, ये मेरे लिए नए जन्म जैसा है, मुझे एक नई पहचान मिलेगी। 50 सालों में पहली बार एक नई दुनिया में नेपाली फिल्म जगत का प्रतिनिधित्व हो रहा है, जिसका मैं हिस्सा बनूंगा। इस मूवी की फीमेल लीड kristina Gurung की ये पहली फिल्म है। पहली फिल्म की इस उपलब्धि से वो खुद को बहुत ज़्यादा खुशकिस्मत मानती हैं। Prem Geet 3 नेपाल के सुपरहिट प्रेम गीत फ्रेंचाइजी की तीसरी फिल्म है। इसके पहले दोनों भागों में एक्टर Pradeep khadka ही नजर आए थे। अब तीसरे भाग में भी Pradeep khadka मुख्य भूमिका निभा रहे हैं। Prem Geet 3 प्रेम गीत और प्रेम गीत 2 से अलग एक भव्य पीरियड ड्रामा फिल्म है। इसका बजट भी पिछली दोनों फिल्मों से बड़ा है। इस पहली नेपाली फिल्म को भारतीय बॉक्स ऑफिस पर मिलने वाली प्रतिक्रिया पर सबकी नज़र रहेगी। हाल ही में इस मूवी का हिंदी ट्रेलर रिलीज किया गया, जिसे इंडियन ऑडियंस ने खूब पसंद किया। इस मूवीज के 4 सॉन्ग को रिलीज किया गया था, जो इंडियन ऑडियंस को बहुत पसंद आए। आपको बता दें, रियलिटी शो इंडियन आइडल 12 के विजेता उत्तराखंड के रहने वाले कमाल के सिंगर पवनदीप राजन अब म्यूजिक डायरेक्टर भी बन गए हैं। जी हाँ, अपकमिंग फिल्म Prem Geet 3 का रोमांटिक सॉन्ग कोई ना कोई नाता है को उन्होंने ही कंपोज किया है।
निर्माता सुभाष काले की इस फिल्म का यह जबरदस्त गीत जी म्यूजिक से रिलीज हुआ है, जिसे कुछ ही समय में लाखों लोगों ने देखा। पवनदीप राजन ने पहली बार कोई सॉन्ग कंपोज किया है जो दर्शकों के दिल को छू रहा है। गाना जुबिन नौटियाल ने बेहद मेलोडियस आवाज़ और अंदाज में गाया है। रोचक तथ्य यह है कि इस गीत को फिल्म के प्रोड्यूसर सुभाष काले ने रूबी फुलेरा के साथ मिलकर लिखा है। भारतीय फिल्म मेकर सुभाष काले Prem Geet 3 के प्रोड्यूसर हैं। वे भारतीय बॉक्स ऑफिस पर फिल्म को सफल बनाने में कोई कसर नहीं छोड़ना चाहते। सुभाष का कहना है कि नेपाली फिल्म इंडस्ट्री में बेहतरीन फिल्में बनती हैं। अगर हिंदी के दर्शक साउथ की फिल्मों को खुली बाहों से स्वीकार किया है तो वे नेपाली फिल्मों को भी स्वीकार करेंगे। फिल्म में भारतीय गायक अंकित तिवारी, पलक मुच्छल, राहत फ़तेह अली खान द्वारा गाए गाने भी शामिल हैं। तो इंडो नेपाली फ्रेंड्स, आप इस मूवी को लेके कितने ज़्यादा एक्साइटेड हैं? कमेंट बॉक्स में अपनी राय ज़रूर दें। वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। मिलते हैं आपसे जल्द नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।